नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Saarthi में और आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित और आज यहाँ पर हम एक नई शुरुआत करने जा रहे हैं। हम आपके साथ, जैसा हमने कहा था दोस्तों कि हम NCERT को एमसीक्यू के माध्यम से कवर करेंगे। आपने NCERT के चैप्टर्स करे होंगे, लेकिन आज हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग प्रैक्टिस शुरू करने जा रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ करेंगे, वो ये कि पूरी NCERT को हम एमसीक्यू की, यानी कि इनको प्रश्नों के माध्यम से सॉल्व करेंगे। इससे क्या होगा, इससे आपकी NCERT की रिवीजन भी हो जाएगी कम टाइम में और ऊपर से आप नई चीज़ें भी सीख पाएंगे और वो भी क्वेश्चंस की फॉर्म में। तो कई लोगों की समस्या होती है दोस्तों कि वो सिक्स क्लास की, सेवन्थ क्लास की, आठवीं क्लास की NCERT नहीं कर पाते हैं और उसको याद भी नहीं रख पाते हैं, क्योंकि इतना टाइम भी नहीं होता है, क्योंकि ग्यारहवीं और बारहवीं की NCERT भी पढ़नी होती है। तो ऐसे में अगर हम उन NCERT को नहीं पढ़ते हैं तो ज़रूरी हो जाता है कि हम उनके क्वेश्चंस कर लें। अगर एक सिक्स्थ क्लास की NCERT में से एक चैप्टर में से अगर आपने 10-12 क्वेश्चंस भी कर लिए तो यकीन मानिए उस चैप्टर में आपके लिए पढ़ने के लिए कुछ नहीं बचेगा। तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम यहाँ पर क्वेश्चंस लगाएं और NCERT को क्वेश्चन की फॉर्म में यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो यूटिलिटी इस चैप्टर की काफ़ी ज़्यादा है और ये जो कॉन्सेप्ट है कि एमसीक्यू की फॉर्म से NCERT को करना, इससे जो NCERT आपकी छूट जाती हैं वो सब कवर हो जाएंगी और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से और चीज़ों को याद रखते हुए, गलती करते हुए और उस गलती से सीखते हुए। तो शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तों सेशन को और यहाँ पर NCERT जैसा कि हम कर रहे हैं प्रश्नों के माध्यम से, और सिक्स्थ क्लास की हमने NCERT उठाई है सबसे पहले। और कौन सी ये NCERT है, सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है हिस्ट्री, ठीक है। तो हिस्ट्री की जो NCERT है वो आप मेरे साथ करेंगे। मैं मैं आपको यहाँ पर हिस्ट्री की NCERT एमसीक्यू के माध्यम से पढ़ाऊंगा और आप मेरे साथ इस सेशन में बने रहेंगे और देखेंगे कितने मज़ेदार तरीके से हम पूरे सेशन में एमसीक्यू लगाते हैं और शुरू करते हैं इस सेशन को। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दे देता हूं दोस्तों। यहां पर आप देखेंगे कि अड़सठवीं जो बीपीएससी की परीक्षा होनी है, जिसकी डेट लगभग फरवरी के आसपास है, तो जो भी लोग बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और यहाँ पर उनके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि जो PCS Saarthi है वो लेकर आया है एक इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज, जो भी लोग बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। तो बीपीएससी की तैयारी करने वाले लोगों के लिए PCS Saarthi एक हाई क्वालिटी टेस्ट सीरीज लेकर आया है, जिसमें 17 टेस्ट आपको टोटल मिलेंगे, जिसमें करंट अफेयर्स के टेस्ट होंगे, जिसमें बिहार स्पेशल टेस्ट होंगे, जिसके अंदर आप देखेंगे कि फुल लेंथ टेस्ट होंगे और साथ ही में सेक्शनल टेस्ट भी होंगे। तो आपके पास बहुत अच्छा मौका है दोस्तों। और अगर आप जानना चाहते हैं कि थियोरी कहाँ से करें तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, दो बजे।
मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूं, ठीक है। इसी PCS Saarthi के चैनल पर आप मेरे साथ डिटेल में जो हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं वो मेरे साथ जुड़ सकते हैं। दो बजे हिस्ट्री यहाँ पर बहुत डिटेल में कवर हो रही है और शाम को छः बजे मैं लेता हूँ आर्ट एंड कल्चर का सेशन। तो जिन भी लोगों को हिस्ट्री पढ़नी है मेरे साथ वो दो बजे जुड़ सकते हैं और जिन लोगों को आर्ट एंड कल्चर पढ़ना है वो शाम को छः बजे मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर की थियरी आप यहाँ से करेंगे। उसके साथ हमारी संडे को आठ बजे, संडे को रात को आठ बजे हम करते हैं PYQs, ठीक है। संडे को रात को आठ बजे हम जितने भी स्टेट में इतिहास के और आर्ट एंड कल्चर के प्रश्न आए हुए हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट के हों, उनको हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं। और सिर्फ पीसीएस के ही नहीं, हम जो यूपीएससी के जो प्रश्न आए हुए हैं हम उनको भी उठाते हैं अगर वो रेलेवेंट टॉपिक से होता है तो। तो टॉपिक वाइज भी हम PYQs लगाते हैं। थियोरी आप यहाँ से मेरे साथ लेंगे। उसके अलावा आप देखेंगे कि NCERT भी अब आपकी कवर होती जाएगी अगर आप मेरे साथ NCERT का सेशन भी लेंगे। और फिर देखते हैं कि जो टेस्ट सीरीज है वो भी आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल करा दी गई है। तो अगर आप होलिस्टिक तैयारी करना चाहते हैं तो PCS Saarthi से जुड़ सकते हैं और बहुत अच्छा मौका है कि आप थियोरी पढ़ें, प्रैक्टिस करें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, NCERT को एमसीक्यू की फॉर्म में तैयार कर लें और टेस्ट सीरीज भी आपके लिए है यहाँ पर। चाहे कोई बिहार की तैयारी कर रहा हो, बिहार का ही रहने वाला हो या आउटसाइडर हो, उनके लिए भी बहुत अच्छा मौका है। कम टाइम में टेस्ट सीरीज के माध्यम से वो अपनी बिहार पीसीएस की तैयारी बढ़ा सकते हैं। और अगर आप ये वाला कोड लगाएंगे एसके टेस्ट, यहाँ पर दोस्तों एक कोड दिया गया है और जो है एसके टेस्ट, याद रखेंगे एसके टेस्ट अगर आप कोड लगाएंगे तो यही जो टेस्ट सीरीज है ये आपको मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलने लग जाएगी। तो अगर आपको कम दाम में इस टेस्ट सीरीज को खरीदना है डिस्काउंटेड प्राइस पर, जो कि आप अपनी तैयारी के लिए इतना खर्च कर सकते हैं, तो चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। बाकी जो थियोरी की क्लास होगी, डिटेल में जो लेक्चर है हिस्ट्री के, वो एकदम फ्री है, विदाउट एनी कॉस्ट, ठीक है। बिल्कुल फ्री लेक्चर्स हैं दोस्तों, एकदम एब्सोल्युटली फ्री लेक्चर्स हैं। पूरी हिस्ट्री कवर हो रही है, एक भी चीज़ नहीं छूट रही है, चाहे यूपीएससी हो चाहे पीसीएस हो, ठीक है। तो पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है, थियोरी से लेके PYQ से लेके NCERT के एमसीक्यू से लेके आपकी टेस्ट सीरीज तक। तो होलिस्टिक तैयारी अगर आपको करनी है, यूपीएससी और बीपीएससी को एक साथ टारगेट करना है या फिर किसी भी और स्टेट को, तो जुड़ेंगे PCS Saarthi से। तो सेशन को शुरू करते हैं। तो ठीक है दोस्तों, सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कहता है। तो पहला क्वेश्चन आपको दिखेगा, काफी सिंपल और स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन कहता है कि स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, समझेंगे, और ये कहता है कि गेहूं और बार्ले के जौ के लिए ये पहली स्टेटमेंट है। प्रश्न बना है गेहूं और बार्ले की यानी कि जौ की खेती पर। कहता है कि सबसे पहले जो इंसान ने, मैन एंड वुमेन, इंसान ने सबसे पहले जो खेती करनी शुरू करी थी वो किसकी की थी? वो की थी गेहूं और जौ की। तो पढ़ेंगे स्टेटमेंट को और देखेंगे क्या सही है। अब दूसरी स्टेटमेंट पे देखेंगे, इट वॉज कल्टीवेटेड, यानी गेहूं और जौ जो कल्टीवेट जिनकी खेती की गई थी, कहां पर शुरुआत हुई थी? हिमालय और विंध्यास में। देखेंगे यहां पर, समझेंगे और फिर उसके बाद आंसर लगाएंगे। तो देखते हैं क्या कहता है कि सबसे पहले गेहूं की और जौ की खेती की गई थी, जो कि एकदम सही बात है। तो पहली स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट सही है, तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और किताब जब अगर आप पढ़ेंगे NCERT तो आपको पता चलेगा कि पहली जो खेती हुई थी वो यहाँ पर नहीं हुई थी, वो बलूचिस्तान के रीजन में हुई थी। बलूचिस्तान के रीजन में हुई थी दोस्तों, पाकिस्तान के क्षेत्र में आज ये पड़ता है। यहाँ पर आपको पहली बार खेती होती हुई मिलेगी किसकी? गेहूं की और जौ की। तो सबसे पहली जो फसल उगाई गई थी मनुष्य के द्वारा वो गेहूं और जौ की फसल उगाई गई थी। इसके बाद नंबर आता है फिर चावल का, ठीक है। तो चावल इन दो फसलों के बाद उगाए गए थे। तो कहीं अगर प्रश्न बनता है गेहूं और चावल की खेती की गई थी तो वो प्रश्न गलत हो जाएगी, वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, क्योंकि पहली जो खेती की गई थी वो की गई थी गेहूं और जौ की। कौन से रीजन में? बलूचिस्तान का जो क्षेत्र है वहां पर इस खेती को किया गया था, ठीक है। इस रीजन में सुलेमान और किरथर रीजन के आसपास का ये जो बलूचिस्तान का ये क्षेत्र है, यहां पर पहली बार खेती की गई थी किसकी? गेहूं और जौ की, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि पहली स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट सही है और दूसरी स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। तो जिन भी लोगों ने ऑप्शन ए इसका सही जवाब लगाया है उन सब का एकदम हंड्रेड परसेंट जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या कहता है NCERT का, और हमारी NCERT भी कवर होती जाएगी इससे। चलिए, तो कहता है कि भारतीय उपमहाद्वीप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। बिल्कुल करेंगे विचार। तो देखते हैं क्या विचार करने के लिए कहता है। कहता है कुछ शुरुआती शहर सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों के तट पर विकसित हुए। यानी ये कह रहा है कि शुरुआत में जो शहरीकरण हुआ, शुरुआत में जो शहर बने वो सिंधु नदी और उसके आसपास का जो क्षेत्र है वहां पर बने। तो देखते हैं पहली बात। अब दूसरी स्टेटमेंट पढ़ेंगे। गंगा और उसकी सहायक नदियों के किनारे बसे शहर का विकास लगभग पांच हजार साल पहले हुआ था। देखेंगे, आप अटेम्प्ट करिए, ठीक है, इसका जवाब दीजिए, मैं आपको बताता हूं इसके पीछे की पूरी कहानी। हम जानते हैं दोस्तों कि पैंतीस सौ से लगभग 1500 बीसी तक का जो समय है, जो कालखंड है, इसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। और हड़प्पा सभ्यता पहली ऐसी सभ्यता थी जिसमें आपको शहरीकरण का विकास देखने को मिलेगा और इसको फर्स्ट फेज ऑफ अर्बनाइजेशन भी कहते हैं, यानी अर्बनाइजेशन का पहला चरण कहते हैं। शहरीकरण का पहला चरण हमें हड़प्पा सभ्यता के समय पर देखने को मिलता है। और यही वजह है, यही वजह है कि आप देखेंगे अगर समय कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि अगर मान लीजिए बीसी का समय है, ठीक है, यहां पर हम देखेंगे बर्थ, जीसस जो क्राइस्ट है उनका बर्थ होता है इस समय। हम हैं यहां पर आज 2022 एडी में, बात हो रही है कब की, 3000 से 1500 साल के बीच की। तो हम लगभग एक ऐसा समय ले लेते हैं, 3000 बीसी हमने समय ले लिया, यानी 3000 बीसी का जब समय चल रहा था तो यहां पर हड़प्पा सभ्यता चल रही होगी। तो हड़प्पा सभ्यता जब चल रही होगी तो टाइम कैलकुलेट करेंगे, यहां से 2000 साल पीछे जाएंगे और यहां से 3000, तो लगभग 5000 साल जब हम पीछे जाते हैं तो हमें कौन सी सभ्यता मिलती है? हमें मिलती है हड़प्पा सभ्यता। और हड़प्पा सभ्यता क्या गंगा नदी के किनारे बसी हुई सभ्यता थी? बिल्कुल नहीं। हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहते हैं। तो ये सभ्यता जो 5000 साल पीछे जब गए तो कौन सी मिली? हमें मिली सिंधु घाटी सभ्यता। तो पहली जो सभ्यता थी 5000 साल पुराने समय पर जो मिली थी वो क्या गंगा नदी के क्षेत्र पर थी? जी नहीं, वो सिंधु घाटी और सिंधु नदी के क्षेत्र में थी। तो पहली स्टेटमेंट तो गलत हो गई और उसी के साथ हमें देखने को मिलता है कि दूसरी पहले दूसरी स्टेटमेंट गलत हो गई और उसी के साथ देखने को मिलता है कि पहली स्टेटमेंट सही हो गई, यानी कि सिंधु नदी के तट पर हमें सिंधु घाटी सभ्यता मिलेगी, जो कि फर्स्ट फेज ऑफ अर्बनाइजेशन था, जो कि हमने जाके देखा, पीछे जब गए तो देखा कि 5000 साल पहले हमें मिलती है सिंधु घाटी सभ्यता। ठीक है, तो इसका भी सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ए। उन लोगों के लिए बहुत खुशी की बात है जिन्होंने इसका जवाब ए दिया होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न हमें क्या कहता है। ठीक है, बहुत सिंपल सा लग रहा है देखने में, और देखते हैं निम्नलिखित में से किस महाजनपद का क्षेत्र सोन नदी के किनारे और गंगा नदी के दक्षिण में था। यानी कि यह प्रश्न है महाजनपद समय से, महाजनपद समय से यह प्रश्न है और यह कहता है कि which of the following Mahajanapada had area along the river Son and to the south of Ganges, Ganga नदी। ठीक है, चलिए तो अब यहां पर मैं आपको एक चीज बता देता हूं, क्योंकि एमसीक्यू के माध्यम से हम चीजों को सीखने की भी कोशिश कर रहे हैं और NCERT कवर कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है बैकग्राउंड जानना जरूरी है। तो कहता है महाजनपद काल कब से आता है, ये बात है महाजनपद काल की।
ये बात है महाजनपद काल से प्रश्न है। और जो 600 बीसी से 300 बीसी का जो समय है दोस्तों, ये आता है महाजनपद काल में। अगर आप हिस्ट्री की टाइमलाइन देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा लगभग पांच लाख पांच लाख पांच लाख साल बीसी से दस हजार, पांच लाख से दस हजार साल बीसी तक का जो समय है ये आपको दिखेगा स्टोन एज यानी कि पाषाण युग। फिर यहां से जब आगे चलेंगे तो आप पाएंगे कि आपको देखने को मिलेगा यहां पर आपको स्टोन एज, नियोलिथिक, मेसोलिथिक, सब लिथिक जितने भी पाषाण युग हैं यहां पर कवर हो गए, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे स्टोन एज कवर हो गया। उसके बाद आप देखेंगे नियोलिथिक जो चला था वो 1000 बीसी तक नियोलिथिक चला था। नियोलिथिक नवपाषाण काल 1000 बीसी तक चला था। यहां तक आपको देखने को मिलेगा पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक खत्म हो गए और नियोलिथिक 1000 बीसी तक आपको दिखेगा। और फिर आपको देखने को मिलेगा लगभग, ठीक है दोस्तों, पैंतीस सौ से पैंतीस सौ से आपको 1500 बीसी तक, 1500 बीसी तक आपको हड़प्पा सभ्यता का फेज दिखेगा। ये ओवरलैप फेज भी हो सकता है कि हड़प्पा सभ्यता जब चल रही हो तो कहीं कहीं पर नियोलिथिक फेज भी चल रहा होगा, इसीलिए 1000 बीसी तक ये जाता है, ठीक है, इसीलिए 1000 बीसी तक जाता है। और आप देखेंगे कि हड़प्पा सभ्यता और फिर कुछ जगह पर नियोलिथिक फेज भी चल रहा था, तो हड़प्पा सभ्यता आपको दिखेगी लगभग 1500 से कहां तक आपको दिखेगा 3500 से 1500 बीसी तक। तो 3500 से 3500 से 1500 बीसी तक आपको दिखेगी हड़प्पा सभ्यता। उसके बाद 1500 से आपको दिखेगा लगभग आपको दिखेगा 600 बीसी तक आपको दिखेगा वैदिक काल, जिसमें वैदिक प्लस आपको लेटर वैदिक यानी कि उत्तर वैदिक काल भी आपको दिख जाएगा। 600 बीसी तक लगेगा लगभग आपको ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल दोनों दिखेगा। और 600 से 300 बीसी का जो समय है दोस्तों, ये समय है महाजनपद का। किसका? महाजनपद का ये समय है। तो 600 से 300 बीसी तक कैसे आए हम समझ गए, महाजनपद का समय है। इसमें बड़े बड़े शहरों का विकास होने लग गया। यहाँ पे पहले शहर जो थे वो कौन से थे? हड़प्पा। और दूसरा जो फेज था, जो दूसरा जो दूसरा फेज था दोस्तों, दूसरा फेज था शहर बनने का, वो कौन सा दिखेगा? वो दिखेगा महाजनपद। तो पहला शहरीकरण कहां दिखेगा? हड़प्पा में, समझ चुके हैं पहले क्वेश्चन में। दूसरा शहरीकरण का फेज दिखेगा हमें महाजनपद के समय पर। और यही वो समय था दोस्तों जब आपको यहां पर बड़े बड़े साम्राज्य देखने को मिलेंगे। भगवान बुद्ध का जन्म भी महाजनपद काल में होता है और जो मगध साम्राज्य है वो भी आपको दिखेगा महाजनपद काल में। मगध साम्राज्य भी आपको महाजनपद काल में देखने को मिलेगा। तो आप देखेंगे इस समय 16 महाजनपद थे पूरे भारत में।
पूरे भारत में आपको इंपॉर्टेंट जो दिखेंगे वो 16 महाजनपद दिखेंगे, जिसमें सबसे पावरफुल था मगध का महाजनपद। ठीक है, मगध जो साम्राज्य था वो 16 महाजनपद में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा पावरफुल था, जिसमें हर्यंका डायनेस्टी आई, उसके बाद शिशुनाग साम्राज्य आता है, उसके बाद नंद साम्राज्य आता है और उसके बाद मौर्यन साम्राज्य आता है। कहाँ पर? मगध में। और मौर्यन साम्राज्य में ही आपको अशोक, चंद्रगुप्त और ये सारे बिंदुसार सारे शासक मिलेंगे। तो मगध साम्राज्य की जो राजधानी थी वो थी पाटलिपुत्र। मगध राजधानी थी, मगध साम्राज्य की राजधानी थी पाटलिपुत्र, जो कि बसी हुई थी कहां पर? गंगा और सोन नदी के तट पर। तो इसका सही जवाब हो जाता है दोस्तों डी। जिन्होंने भी इसका सही जवाब दिया है डी, और उनका जवाब एकदम सही है। और इसके माध्यम से हमने पूरा महाजनपद का कॉन्सेप्ट भी समझ लिया, जो कि हमारा टारगेट और मोटिव ही यही है कि एमसीक्यू लगाते लगाते रिवीजन भी हो जाए और NCERT भी हमारी कवर हो जाए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है और कहता है Iranians and the Greeks who came to the subcontinent through the north west called the river Hindus, the river the Hindus और द इंडस. ठीक है, land to east of the river was called India. ये कह रहा है कि जब भारत में ग्रीक और ईरानियन लोग आए भारत के, ये भारत का नक्शा देखिए, ये भारत का नक्शा है, तो भारत के नक्शे में जब देखेंगे उत्तर पश्चिम नॉर्थ वेस्ट से इन्वेजन होते हैं। कौन आते हैं? ईरानियन आते हैं, ग्रीक्स आते हैं। जब ये भारत में आते हैं तो यहाँ पर आप इनको सिंधु नदी दिखती है। सिंधु नदी के इस तरफ उत्तर की पूर्व की तरफ, सिंधु नदी के ईस्ट की तरफ का जो क्षेत्र है उसको कहा गया क्या? उसको कहा गया इंडिया। ठीक है, चलिए, जो कि पहली स्टेटमेंट एकदम सही है। दूसरा कहता है the name of Bharat was used for a group people who lived north west and is also mentioned in the Rigveda. ठीक है, दूसरा कहता है कि इस क्षेत्र में भारत के नॉर्थ वेस्ट में भारत नाम के लोग रहते थे, जो कि ऋग्वेद में बताए गए हैं, और इसीलिए यहाँ पर आप देखेंगे कि ऋग्वेद में इनका नाम मिलता है। ठीक है, चलिए, तो ये भी स्टेटमेंट एकदम सही है। ऋग्वेद में दोस्तों, ऋग्वेद में एक दस राजन, ठीक है, दस राजन युद्ध की बात की गई है, यानी कि दस राजाओं के बीच में युद्ध हुआ था, जिनमें से एक इंपॉर्टेंट ट्राइब थी भारत ट्राइब, और भारत जो ट्राइब थी, भारत ट्राइब के जो जनजाति के लोग थे वो जीतते हैं उस युद्ध में, और इसलिए आप देखेंगे कि ऋग्वेद में आपको उल्लेख मिलेगा भारत लोगों का। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल दोनों एकदम सही है और सही जवाब है सी। तो जिस भी जिन भी लोगों ने इसका जवाब सी दिया है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात है कि यहाँ पर उन्हों जवाब एकदम सही है। ठीक है, चलिए तो देखते हैं अगली क्या कहता है। कहता है following statements नीचे दे रखी हैं, उनमें से पूछ रहा है कौन सी करेक्ट नहीं है। खास ध्यान रखेंगे जब भी क्वेश्चन पेपर में भी अटेम्प्ट करेंगे तो ध्यान देंगे कि कौन सी स्टेटमेंट गलत होती है या सही होती है, वो क्या पूछ रहा है। तो यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है, यानी कि कौन सी स्टेटमेंट गलत है आपसे वो ये जानना चाहता है। तो सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पर स्टेटमेंट क्या दी हुई है। कहता है कि books written in the past were called manuscripts, यानी कि पांडुलिपि के ऊपर ये प्रश्न है। कहता है पास्ट में जो किताबें लिखी गई उनको मैन्युस्क्रिप्ट कहते थे। बिल्कुल हमें पढ़ते ही एकदम सही लग रहा है, कोई इसमें समस्या नहीं। Manuscripts are names to so called, they are written by hand and manu in the Latin means hand, यानी कि जो मनुस्क्रिप्ट हैं वो शब्द कहाँ से आया है, वो मेन्यू मतलब से आया है और लैटिन में उसका मतलब होता है हाथ, यानी हाथ से लिखा गया कुछ। जो ये स्टेटमेंट भी एकदम सही है। तीसरा कहता है कि manuscripts were usually written on palm leaf on the और स्पेशली प्रिपेयर्ड बार्क, या फिर कह रहा है कि या तो ताड़ के पत्तों पे पुरानी लिखावट मैन्युस्क्रिप्ट्स आपको मिलेगी या फिर वो आपको मिलेंगी किसी छाल पर, ठीक है। तो ये भी एकदम सही बात है क्योंकि छाल और ताड़ के पत्ते दोनों ही और कपड़े का भी इस्तेमाल किया जाता था मैन्युस्क्रिप्ट्स लिखने के लिए। और तीसरी चौथी स्टेटमेंट कहता है कि manuscripts written in Sanskrit only, जो कि हंड्रेड परसेंट गलत स्टेटमेंट है दोस्तों। क्यों? मैन्युस्क्रिप्ट्स जो है वो प्राकृत भाषा में भी लिखी जाती थी, वो संस्कृत भाषा में भी लिखी जाती थी और वो तमिल भाषा में भी लिखी जाती थी। तो ये स्टेटमेंट एकदम गलत है। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से हमारा जो सही जवाब है वो है डी, क्योंकि इसने यही पूछा था कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है। अगला जो प्रश्न है वो इंस्क्रिप्शंस पर है। तो इंस्क्रिप्शन यानी कि शिलालेखों पर यह प्रश्न पूछ रहा है और कहता है कि इनमें से स्टेटमेंट हमें नीचे दी हुई है और उनको हमें देखना है, ठीक है। चलिए, तो कहता है कि बताएंगे, स्टेटमेंट पढ़ेंगे, केवल पत्थरों पर खुदी हुई रचनाएं शिलालेख कहलाती हैं। केवल पत्थरों पर, यहां पर शब्द का ध्यान देंगे, शब्द लिखा है केवल। जब इस तरह का प्रश्न आता है तो हमें सतर्क हो जाना चाहिए क्योंकि यहां पर ओनली का इस्तेमाल किया गया है। तो देखेंगे जब आप चैप्टर पढ़ेंगे दोस्तों इतिहास में तो आप देखेंगे कि अशोक जो, जो थे सम्राट अशोक, उन्होंने कई सारे इंस्क्रिप्शन पिलर्स पर करवाए थे, ठीक है। यानी कि जो स्तंभ होते हैं कई सारे, उन पर इंस्क्रिप्शंस आपको मिलेंगे अशोक के समय के, ठीक है। चलिए, तो पहली स्टेटमेंट जो है देखने में ही लग रहा है कि ये गलत है। उसके बाद दूसरी स्टेटमेंट देखते हैं, कहता है राजा कभी-कभी अपने आदेशों को अंकित करवाते थे, ठीक है, बिल्कुल, ताकि लोग उन्हें देख पढ़ और उनका पालन कर सकें।
हंड्रेड परसेंट सही स्टेटमेंट है, क्योंकि जो अशोका के इंस्क्रिप्शंस हैं वो धम्म की नीति के पालन करवाने के लिए लिखे जाते थे लोगों से, ताकि संपर्क हो राजा का, इसीलिए राजा के आदेश लिखवाए जाते थे और राजा के विचार लिखवाए जाते थे। तो दूसरी स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट सही है। अगर आप इस क्वेश्चन को देखेंगे तो ये डायरेक्टली, ये इनडायरेक्ट क्वेश्चन है, इनडायरेक्ट क्वेश्चन है जो कि डायरेक्ट रिलेशन मिलेगा जिसका किससे, सम्राट अशोक से। जो अशोक हैं उनके ऊपर ये एक तरह से क्वेश्चन पूछा है। उनके पिलर इंस्क्रिप्शंस भी होते थे, रॉक इंस्क्रिप्शंस भी होते थे, और साथ ही में उनके इंस्क्रिप्शन जो होते थे अपनी जनता के लिए होते थे। और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जो अशोक थे वो पहले ऐसे राजा थे जो अपनी जनता से, प्रजा से सीधा संवाद करते थे अपने इंस्क्रिप्शन के माध्यम से। ठीक है दोस्तों, तो याद रखेंगे इस क्वेश्चन के माध्यम से हमने क्या सीखा। अगला पूछता है where is the prehistoric site of Mehrgarh located. अब ये कहता है कि मेहरगढ़ जो है एक प्री हिस्टोरिक साइट है, प्रागैतिहासिक एक स्थल है, वो कहां पर लोकेटेड है। अभी अगर आपको याद होगा, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान का एक शहर है जहां पर शुरुआती दौर में खेती हुआ करती थी, वो एक नियोलिथिक साइट है। नियोलिथिक बोले तो नव पाषाण, वो एक कौन सा स्थल है? वो एक नव पाषाण युग का स्थल है जहां पर शुरुआती दौर में खेती की गई थी। और मेहरगढ़ आपको जो मिलेगा वो कहाँ मिलेगा? वो मिलेगा बलूचिस्तान में। वही स्थल है मेहरगढ़ जहां पर शुरुआती दौर में आपको खेती के सबूत देखने को मिलते हैं। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है डी। तो जिन भी लोगों ने इसका सही जवाब डी दिया है उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि उनका जवाब एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है दोस्तों, चलिए एकदम सही जवाब है इसका डी। देखते हैं अगला प्रश्न। कहता है consider the following statements regarding the Indus valley civilization, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर प्रश्न पूछता है और कहता है कि इंडस पीपल प्रोड्यूस्ड सेसमम और मस्टर्ड। सेसमम यानी कि तिल, सेसमे भी बोलते हैं इसको। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सरसों और तिल का उत्पादन करते थे, बिल्कुल करते थे। सिंधु घाटी सबसे पहले कपास का उत्पादन करने वाली एक सभ्यता थी, जो कि एकदम सही स्टेटमेंट है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग were the first people to cultivate cotton, ठीक है, टू कल्टीवेट कॉटन। और इस फैक्ट को याद रखेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के समय से कपास की, कॉटन की खेती की जा रही है। और भारत में आप देखेंगे कॉटन का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता से जाकर जुड़ता है और ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग खेती में भी काफ़ी माहिर थे, वो व्यापार में भी माहिर थे और कई तरह की चीज़ों में वो माहिर थे, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड भी किया करते थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग गेहूं उगाते थे, चावल उगाते थे और वो मछली पालन करते थे। तो वो जब इतनी सारी चीज़ें करते थे तो जाहिर सी बात है कि वो तिल और सरसों भी उगाते ही थे, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट सही है और इसका सही जवाब है दोस्तों सी। तो इस क्वेश्चन का सी सिखाने का मतलब क्या था? इस क्वेश्चन से हमें जो सीखने का जो चीज़ थी वो ये थी कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग एक एडवांस एडवांस खेती करने वाले लोग थे और कॉटन का फैक्ट हम यहाँ से सीख पाएँ। कॉटन सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा उगाई गई थी, उसकी खेती की गई थी, ताकि ये हम यहाँ पर सीख पाएँ। चलिए अगला जो प्रश्न है बड़ा ही सिंपल प्रश्न है, क्योंकि मिलान करो वाले जो प्रश्न होते हैं वो बहुत ही सिंपल होते हैं और उसमें ध्यान रखना ये एक खास बात का कि अगर आपने दो ऑप्शन भी सही मिला दिए तो आंसर आने के निकलने के पूरे पूरे चांस होते हैं। हालांकि एक ऑप्शन से भी आंसर हम निकाल सकते हैं कई बार, लेकिन अगर एक से ना निकले तो दो अगर हमें पता है तो उनसे निकल जाएगा। कहने का मतलब है कि अगर आपको सारे चारों ऑप्शन सही नहीं पता है तो दो से भी आपका अच्छा काम चल जाएगा। तो मिलाते हैं, देखते हैं। मगध यहां पर जब लिखता है तो जब मगध बोलता है तो हमारे दिमाग में क्या आता है? मगध से हमारे दिमाग में आता है, हमने पढ़ा था कि महाजनपद काल में जो 600 बीसी से 300 बीसी का समय था, उसमें मगध एक 16 जनपदों में से सबसे बड़ा जनपद और बड़ा एक साम्राज्य हुआ करता था। तो यानी कि जब मगध बोल रहा है तो यहां से मगध से रिलेटेड कौन सी चीज दिखती है? क्या पहला शहर मगध से रिलेटेड है? क्या 2500 वर्ष पहले की बात कर रहा है? शिकार ये भी नहीं जुड़ता। और पहला बड़ा साम्राज्य हमें दिखता है कि मगध से जुड़ता हुआ दिखता है। तो एक आध दो जहां पर दे रखा है, एक आध दो कहाँ है? एक आध दो बस एक ही जगह पे है। देखिए पहले ही ऑप्शन से हमारा सही आंसर निकल चुका है। बाकी भी मिला के देख लेते हैं, ठीक है। बाकी मिला के देखते हैं। गंगा घाटी, ठीक है, सिंधु घाटी और उसकी सहायक नदियां, सिंधु घाटी और उसकी सहायक नदियां, पहला शहर कैसे? अभी थोड़ी देर पहले पहले प्रश्न में मैंने आपको बताया फर्स्ट फेज ऑफ अर्बनाइजेशन किसको कहा जाता है? इंडस वैली सिविलाइजेशन को। और सेकंड फेज ऑफ अर्बनाइजेशन किसे कहा जाता है? वो महाजनपद जो काल था, महाजनपद जो काल था जिसमें मगध साम्राज्य हुआ करता था, उसे कहते थे second phase of urbanisation. First phase of urbanisation का खिताब अभी भी बना हुआ है किसके पास? इंडस वैली सिविलाइजेशन के पास। तो सी का चार, ठीक है, तो सी का चार यहां मिल रहा है बिल्कुल, तो हमारा सही जवाब है ए, ठीक है। नर्मदा घाटी जहां पर आपको शिकार शिकार से रिलेटेड चीजें मिलेंगी, और गंगा घाटी में आपको दिखेगा कि पहला शहर कब बना था? 2500 वर्ष पहले। तो 5000 साल पहले।
पाँच हजार साल पहले जो आपको शहर देखने को मिलेंगे वो मिलेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, और लगभग ढाई हजार साल पहले जो शहर शहर मिलेंगे वो कहाँ मिलेंगे? वो आपको मिलेंगे गंगा की घाटी में। तो गंगा की घाटी के जो शहर हैं वो इंडस वैली के शहरों से नए हैं, ठीक है। तो इंडस वैली के शहर ज़्यादा पुराने हैं और गंगा घाटी के शहर जो हैं वो आपको 2500 साल पहले ही उनका इतिहास देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो इसका सही जवाब है ए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी एक तरह से स्टेटमेंट टाइप का क्वेश्चन है, मल्टीपल इसमें आंसर होंगे। देखते हैं, कंसिडर द फॉलोइंग प्लेसेस, और बताना है कि इनमें से कौन सी साइट नवपाषाण यानी कि नियोलिथिक साइट है या उससे संबंध रखती है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर जब हम क्वेश्चन को देखेंगे और ये एक तरह से फैक्चुअल क्वेश्चन है, ये एक तरह से फैक्चुअल क्वेश्चन है, और यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा, यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा बुर्जाहोम जो है ये कहाँ पर है? ये कश्मीर में है। ये आपको कैसी मिलेगी? ये भी एक नवपाषाण की साइट आपको देखने को मिलेगी, और ये तीनों ही साइट नवपाषाण की है। लेकिन जो कुरनूल है ये एक पैलियोलिथिक यानी कि पुरापाषाण साइट है, पुरापाषाण ये साइट है। तो NCERT में कुछ साइट्स दी गई हैं जिनमें से ये क्वेश्चन बना है, तो कुछ साइट्स आपको पता होनी चाहिए। तो उनमें से अगर आपको याद है तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है। अगर आपको ये याद है कि कुरनूल जो है वो एक पैलियोलिथिक साइट है, ठीक है, कुरनूल जो है वो एक पैलियोलिथिक साइट है, और ये तीन साइट अगर आपको पता है कि ये नियोलिथिक है तो इसका सही जवाब है सी। इस क्वेश्चन में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर आपको पता है कि कौन सी साइट कहाँ की है, तो अगर आप NCERT को जब देखेंगे, आप बार बार उसको पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा कि भाई कौन सी साइट कहाँ की है, ठीक है। चलिए, तो कई बार क्वेश्चन मुश्किल भी बन जाता है, तो उसी तरह का ये एक क्वेश्चन है। यहाँ पे कहता है कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, ठीक है। फर्स्ट एनिमल, जो पहला जानवर था जो इंसान ने पालना शुरू करा था, वो एक तरह से जंगली कुत्ते का पूर्वज था, ठीक है, कुत्ते का जंगली पूर्वज था। दूसरी स्टेटमेंट कहता है कि earliest plant domesticated were wheat and barley. अभी थोड़ी देर पहले याद होगा, पहले प्रश्न में हमने दोस्तों देखा था कि पहला जो पहली बार जो इंसान ने खेती की थी वो गेहूं और जौ की की थी, तो ये भी स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट सही है। और पहली बार जानवर जो कुत्ता पाला गया था ये भी सही है। और सबसे पहला पालतू जो जानवर भेड़ और बकरी थे, ठीक है, सबसे पहले पालतू जानवर भेड़ और बकरी थे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले जो पालतू जानवर जो डोमेस्टिक करे गए थे, ये डोमेस्टिक बात कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर एक तरह से जानवर जो शुरुआत में कंट्रोल किया गया था, टेम किया गया था, उसको किसी अन्य पर्पज के लिए पाला नहीं गया था। सिर्फ नॉर्मल इंसान ने अगर डोमेस्टिकेशन यानी कि सिर्फ अपने साथी के रूप में पाला था तो वो था कुत्ता। शिकार जब इंसान करता था तो ये उससे रिलेटेड है। जब इंसान शिकार किया करता था तो कुत्ता जो है दोस्तों वो शिकार की जानकारी देता है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। और सबसे पहले जो पालतू जानवर भेड़ और बकरी के रूप में आपको देखने को मिलेगा, तो डोमेस्टिकेटेड जिनको किसी खास पर्पज के लिए, और वो क्या था, गे वो था कि दूध, दही, इन सब एक्टिविटीज़ के लिए जब जानवर को पाला गया था, ठीक है दोस्तों, इन सब एक्टिविटी के लिए जब जानवर को पाला गया था तो यहाँ पर देखा जाएगा बकरी और भेड़ आपको देखने को मिलेगा। तो ये प्रश्न जो है इसका कॉन्टेक्स्ट आपको समझना जरूरी है। यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट कंफ्यूजन सी कंफ्यूजिंग लग सकती है, लेकिन जो शुरुआत में पाला गया था उसका पर्पज अलग था, और यहाँ पर जो डोमेस्टिक पर्पज के लिए डोमेस्टिक पर्पज के लिए पाला गया था उसके ऊपर पूछा गया है। घरेलू उत्पाद प्राप्त करने के लिए जो पाले गए थे वो बकरी और भेड़ थे। तो इसका जवाब जो है दोस्तों, इसका जवाब है डी। ठीक है दोस्तों, इसका जवाब है डी, यानी कि आपको देखने को मिलेगा शुरुआत में इंसान ने जंगली कुत्ते के पूर्वज को कंट्रोल किया, ठीक है, कंट्रोल किया किस लिए, ताकि वो शिकार में मदद ले सके। उसके बाद घरेलू चीज़ों के लिए पाले गए जानवर यही वाले थे। तो इसका सही जवाब है डी। चलिए, कहता है अगला प्रश्न देखते हैं। कहता है कि निम्नलिखित में से किस स्थल से हंटर गैदरर्स के साक्ष्य में नहीं मिलते हैं? साक्ष्य नहीं मिलते हैं, ध्यान रखेंगे। हंटर और गैदरर का मतलब यानी शिकार करने वाले जो लोग हुआ करते थे। हम देखते हैं कि जो पाषाण युग था दोस्तों, स्टोन एज जो था, पाषाण जो युग था, इसके अंदर आप देखेंगे अगर आप बात करें पाषाण युग को तीन हिस्सों में बांटा गया है। पाषाण जो युग था, जो स्टोन एज था, स्टोन एज को तीन हिस्सों में बांटा गया है। एक था आपका पुरा पाषाण यानी कि पैलियोलिथिक, पैलियोलिथिक। दूसरा था मध्य पाषाण यानी कि मीजोलिथिक, और तीसरा था नव पाषाण यानी कि नियोलिथिक। तो आप देखेंगे जो पहला पूरा पाषाण था, यहां पर इंसान पूरी तरह से शिकार पर निर्भर रहता था। उसके बाद मध्य पाषाण में इंसान ने क्या किया, जानवर पालना शुरू करा, जैसे कि कुत्ता पालना शुरू करा, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे नव पाषाण के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि इंसान यहां पर खेती करने लग गया था, ठीक है। तो याद रखेंगे कि जो स्टोन एज है उसके आपको ये तीन फेजेस दिखेंगे। इन तीन फेजेस में आपको देखना होगा कि जो पूरा पाषाण है यहाँ पर इंसान हंटिंग और गैदरिंग करता था। तो इनमें से आप देखेंगे कि ये जो तीन प्लेसेस हैं यहाँ पर इंसान हंटिंग गैदरिंग करता था। लेकिन ये जो है दाउजली हार्डिंग जो जगह है ये आसाम की है, और ये एक आपको दिखेगा ये नव पाषाण काल की एक जगह है, ठीक है दोस्तों, ये नव पाषाण काल की एक जगह है। कहाँ पर है ये जगह? ये है आसाम में।
असम की ये जगह है और ये नवपाषाण काल से है। और जब ये जगह नवपाषाण काल से है तो इसका जाहिर सी बात है कि इसका संबंध हंटिंग और गैदरिंग यानी कि शिकार से नहीं होगा, इसका जो संबंध होगा वो खेती से होगा। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, यानी कि जो ये चौथी ऐसी जगह है जहां पर आपको नियोलिथिक साइट, जो एक जगह है ये नियोलिथिक साइट है, और यहाँ पर आपको क्या दिखेंगे, खेती के साक्ष्य दिखेंगे, प्रमाण दिखेंगे, ना कि हंटिंग और गैदरिंग के। ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर देखते हैं कि सुलेमान रेंज कहाँ पर लोकेटेड है। ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, मैप अगर देखा होगा, कभी सुलेमान रेंज को सर्च किया होगा तो पता होगा, वरना NCERT में वहां से बना है क्वेश्चन, ताकि आपको सुलेमान की जो रेंज है उसकी लोकेशन पता चल जाए। तो कहता है कि सुलेमान रेंज कहां पर स्थित है, कहां पर लोकेटेड है। तो अगर आप भारत का दोस्तों मैप देखेंगे, ठीक है, भारत का नक्शा देखेंगे और भारत के नक्शे में आप यहां से जब पाकिस्तान को देखेंगे, पाकिस्तान का ये क्षेत्र देखेंगे, तो आप देखेंगे कि सुलेमान रेंज आपको यहां कहीं पर इस तरह से लगती हुई दिखेगी, इस तरह से यूं जाती हुई दिखेगी। अब ये पाकिस्तान के इस क्षेत्र से जाती है और साथ में थोड़ा सा हिस्सा अफगानिस्तान का भी लगाती है। तो ये है सुलेमान रेंज, ये सुलेमान रेंज है, ये पाकिस्तान में इस तरह से आपको देखने को मिलेगी और यहां से आपको मिलेगी क्या, हिंदू कुश, यहां मिलेगी आपको हिंदू कुश रेंज। हिंदू कुश रेंज आपको यहां दिखेगी और यहां से दिखेगी सुलेमान रेंज। इसके नीचे आपको दिखेगी किरथर रेंज। कौन सी दिखेगी? किरथर रेंज। तो हिंदू कुश, सुलेमान और किरथर रेंज इस प्रकार आपको नक्शे में देखने को मिलेगी। तो यहां पे आप देखेंगे जब कि सुलेमान रेंज पूछता है तो सुलेमान रेंज पाकिस्तान में तो लगती है और थोड़ा सा बॉर्डर पे से अफगानिस्तान से भी लगती जाती है और इंडिया से इसका दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है। ठीक है, तो ए और तीन इसका सही जवाब है, यानी जिन भी लोगों ने इसका जवाब डी दिया है उनका एकदम सही इसका जवाब है। ठीक है दोस्तों, जिन्होंने भी इसका जवाब डी दिया है एकदम हंड्रेड परसेंट सही जवाब है। चलिए अब देखते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न जो पूछ रहा है उसमें अब आपसे सुलेमान की जगह किरथर रेंज की लोकेशन पूछ रहा है और अभी हम मैप पर देख चुके हैं कि किरथर रेंज कहां पर लोकेटेड है। तो देख सकते हैं आप, सीधी सीधी बात है कि मैप पर आपको समझ आ गया कि अफगानिस्तान से भी नहीं लगती किरथर और भारत से भी नहीं लगती, तो कहां पर पड़ेगी किरथर? किरथर पड़ेगी पाकिस्तान में। तो इसका सही जवाब है केवल ए। देखिए किरथर रेंज की लोकेशन यहाँ दिखेगी, सुलेमान की आपको यहाँ दिख रही है, तो ना तो इंडिया से संबंध है और अफगानिस्तान में भी ये नहीं जा रही है। तो किरथर जो रेंज है दोस्तों, किरथर रेंज का जो सही जवाब है वो है ए, पाकिस्तान ओनली।
तो जिन भी लोगों ने इसका पाकिस्तान लगाया उन सब लोगों का जवाब एकदम सही है, ठीक है। चलिए देखते हैं अब अगला प्रश्न यहाँ पर कहता है consider the following statements in the context of Harappan civilization. Harappa civilization, Harappa सभ्यता जिसको सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं, उससे ये प्रश्न पूछा गया है और कहता है कि कालीबंगा में नगर दीवार के बाहर स्थित एक जोता हुआ खेत खोजा गया है। कालीबंगन में एक जोता हुआ खेत खोजा गया है। इंडस वैली सिविलाइजेशन की कुछ साइट्स हैं, कुछ ऐसी जगह जहां पर कुछ चीज़ों के सबूत मिले हैं, वो बहुत ज़रूरी हो जाती है। जैसे कि जैसे कि नृत्य नृत्य की मुद्रा में आपको लड़की मिलेगी, कहाँ से मिलेगी? मोहनजोदाड़ो से। एक प्रीस्ट मिलेगा, बेयर्डेड प्रीस्ट, कहाँ से मिलेगा? मोहनजोदाड़ो से। एक स्टेडियम मिलेगा, कहाँ मिलेगा? धोलावीरा में। एक बंदरगाह मिलेगा, बंदरगाह मिलेगा, कहाँ मिलेगा? वो आपको मिलेगा लोथल में। तो उसी प्रकार एक जगह ऐसी है जहां पर खेत जोता हुआ वो ऐसे प्रमाण मिलते हैं, यानी जोते हुए खेत के प्रमाण मिलते हैं, वो कहाँ मिलते हैं? कालीबंगन में, जो कि एकदम सही बात कहता है, ठीक है, जो कि एकदम सही स्टेटमेंट है। और दूसरी स्टेटमेंट कहता है कि धोलावीरा एक दुर्ग द्वारा संरक्षित एक शहर था चतुर्भुज के रूप में, ठीक है, यानी कि धोलावीर जो था वो एक पैरेललोग्राम के शेप में था और फोर्टिफाइड ये टाउन था। तो ये भी स्टेटमेंट एकदम सही है दोस्तों। तो इसका जो जवाब है, इसका जो जवाब है वो है सी, ठीक है, यानी कि बोथ एकदम सही है, बोथ स्टेटमेंट्स एकदम सही है। और मैं आपको बता दूं, जोता हुआ खेत है, लेकिन जब बात होगी कि हमें टॉय खिलौने के आकार का हल मिलता है, किसका? टेराकोटा का बना हुआ हल, यानी कि पकी हुई मिट्टी का बना हुआ एक खिलौने जैसा हल की आकृति का हमें खिलौना दिखता है, वो हमें मिलता है बनावली में, बनावली में, ठीक है। तो बताएंगे मुझे कालीबंगन भारत में कौन से राज्य में पड़ता है? कमेंट बॉक्स में करके बताइए, क्या आपको पता है कि भारत के कौन से राज्य में आज कालीबंगन की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है? कहां पर लोकेट होगा, भारत के कौन से राज्य में कालीबंगन पड़ता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। लेते हैं अगला प्रश्न और देखते हैं। Consider the following statements and reason. Reason और एजर्शन के ऊपर ये क्वेश्चन है, यानी कि एक स्टेटमेंट देगा, नीचे उसी स्टेटमेंट से जुड़ी हुई एक एक्सप्लेनेशन होगा और हमें फिर बताना है क्या वो एक्सप्लेनेशन उस क्वेश्चन से रिलेटेड सही तरीके से रिलेटेड है, गलत है, कैसे है, वो अभी देखते हैं। कहता है हड़प्पा सभ्यता जो है वो मेसोपोटामिया के साथ व्यापारिक संबंध रखता था, यानी हड़प्पा सभ्यता मेसोपोटामिया के साथ व्यापार करता था, पहली स्टेटमेंट। और दूसरी कहता है कि मेसोपोटामिया में हड़प्पा सभ्यता की मोहर जो है वो बरामद हुई है, वो मिली है, ठीक है। चलिए अभी हमने सम, समझा कि हड़प्पा सभ्यता की कुछ जो प्रमाण हैं अलग अलग जगह से मिले हैं, जैसे मैंने आपको पिछले एग्जाम्पल में बताया। उसी तरह आपको मेसोपोटामिया से कुछ हड़प्पा की सील्स हैं, हड़प्पा की दोस्तों कुछ सील्स होती हैं इस तरह की, ये भी आपको मिलेंगी, जो चर्ट होता है।
पत्थर होता है, ठीक है, एक पत्थर होता है, अगात पत्थर होता है, इनसे द्वारा बनाई गई ये सील्स होती थी, इस चौकोर शेप में, राउंड शेप में भी होती थी। ये क्या करती थी? ये आइडेंटिफिकेशन का काम करती थी, आइडेंटिफिकेशन का काम करती थी। और हड़प्पा सभ्यता क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड करती थी, हड़प्पा सभ्यता लंबी दूरी के व्यापार करती थी, और लंबी दूरी के व्यापार जब वो करती थी तो किससे करती थी? वो मेसोपोटामिया जो सभ्यता थी उनसे लंबी दूरी के व्यापार करती थी, ठीक है। मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता से लंबी दूरी के व्यापार करते थे। इराक का जो क्षेत्र है वहां पर आपको मिलती थी मेसोपोटामिया की सभ्यता, उनसे संपर्क था हड़प्पा सभ्यता का। तो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड करते थे, इसलिए पहली स्टेटमेंट एकदम सही है कि हड़प्पा सभ्यता मेसोपोटामिया से व्यापारिक संबंध रखता था। अब दूसरी देखते हैं, मेसोपोटामिया में हड़प्पा की सभ्यता की सील पाई गई है। तो अब आप एक तरह से देखिए, पहली स्टेटमेंट व्यापारिक संबंध रखता था, सही बात है। दूसरी स्टेटमेंट हमें ऐसा लग रहा है कि ये पहले स्टेटमेंट की एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, यानी कि कथन जो ए है सही है, कथन बी भी सही है। तो पहली देखते हैं, दोनों ही कथन सही हैं। तो क्या पहला ऑप्शन क्या है? Both A and R individually true, बिल्कुल, and R is the correct explanation, तो बिल्कुल सही है। वहां से हमें सील प्राप्त हुई है, मेसोपोटामिया में हड़प्पा की सील बरामद हुई है, तभी तो हमें पता चला कि मेसोपोटामिया और हड़प्पा में व्यापारिक संबंध था। तो बिल्कुल जो इसकी स्टेटमेंट है पहला, वो एकदम सही इसका जवाब है, ए यानी इसका एकदम सही जवाब है। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। कहता है कि which of the following items and places of discovery are wrongly matched. अभी जैसे मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया कि जो हड़प्पा सभ्यता है दोस्तों, वहां पे अलग अलग जगह से अलग अलग चीज़ें बरामद हुई है, साक्ष्य मिले हैं, सबूत मिले हैं, तो उनको याद रखना बहुत ज़रूरी है। उसी तरह से उसी पर एक क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पर कुछ चीज़ें जो मिली हैं और उनके आगे जो उनकी साइट है, जगह है जहाँ से प्राप्त हुई है, बरामद हुई है, उनका यहाँ पर मैच और जोड़ा बना के दे रखा है। तो देखते हैं कि क्या इनमें से सही है और कौन सा इनमें से पेयर गलत है। तो पहला देखेंगे, कहता है राइस हस्क जो मिला कालीबंगन में मिला। पिट एंड अल्टर्स यानी कि गड्ढे और वेदियां, हवन कुंड जैसी चीजें आपको मिली हड़प्पा में मिली। बीड मेकिंग जो फैक्ट्री थी यानी कि मोती या मणिक बनाने की, मनका बनाने की जो फैक्ट्री थी वो लोथल में मिली। फॉसिल रिमेन्स ऑफ घोड़े के मिलते हैं कहाँ? सुरकोतड़ा में। देखिए हड़प्पा सभ्यता में सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है कि हड़प्पा सभ्यता जो थी वो घोड़े से परिचित नहीं थी, वो घोड़े से परिचित नहीं थी। इस फैक्ट को याद रखना है हंड्रेड परसेंट कि वो घोड़े से परिचित नहीं थी। हालांकि हमें हड़प्पा सभ्यता में घोड़े के अवशेष पाए गए हैं एक जगह पे।
लेकिन फिर भी वो सभ्यता घोड़े से परिचित नहीं थी, ये एक फैक्ट है, इसको याद रखेंगे। लेकिन जब बात होगी क्या हड़प्पा सभ्यता में कहीं पे आपको घोड़े के सबूत मिलते हैं किसी साइट से, तो उसका जवाब है यस, मिलते हैं। कौन सी जगह से? वो मिलते हैं कहाँ से? सुरकोतड़ा से। तो ये एकदम सही है। उसके बाद कहता है कि बीड मेकिंग फैक्ट्री, यानी कि बीड मेकिंग मनका बनाने की फैक्ट्री कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है हमें चन्हूदाड़ो से, चन्हूदाड़ो से, और कहाँ से मिलती है हमें? लोथल से। ठीक है, चन्हूदाड़ो और लोथल से हमें मिलती है बीड मेकिंग फैक्ट्री। ठीक है, चन्हूदाड़ो और लोथल से मिलती है बीड मेकिंग फैक्ट्री, तो ये भी एकदम सही है। चलिए अब दूसरा देखते हैं। कहता है कि राइस हस्क मिलता है हमें कालीबंगन से। अभी हमने देखा कालीबंगन से हमें क्या प्राप्त होता है? कालीबंगन से हमें प्राप्त होता है जुता हुआ खेत। तो ये स्टेटमेंट जो है गलत है, क्योंकि राइस हस्क जो मिलता है वो हमें लोथल से प्राप्त होता है। तो पहला एकदम गलत है। तो स्टेटमेंट देखेंगे कौन से गलत तरीके से मैच है वो पूछ रहा है। तो पहले देखेंगे जहां पे भी सही मैच हो उसको एलिमिनेट कर देंगे कि भाई जहां पे भी तीन और चार होगा वो आंसर नहीं होगा, तीन है तीन है तो ये हमारा आंसर नहीं है। और हमने देख लिया कि राइस हस्क लोथल में मिलता है, तो सीधा आंसर निकल गया ए। ठीक है, सीधा आंसर निकल गया ए। और पिट्स और अल्टर, ये हवन कुंड, ठीक है दोस्तों, ये जो हवन कुंड आपको दिखेंगे ये आपको दिखेंगे लोथल और कालीबंगन में, और इसीलिए ये भी हड़प्पा से जो मैच है ये भी गलत है। ठीक है, ये भी आपको देखने को मिलेगा, हड़प्पा से जो मैच है ये भी आपको गलत मिलेगा। ठीक है, तो इसमें जो ऑप्शंस हैं इस क्वेश्चन में जो ऑप्शंस दिए गए हैं दोस्तों वो कुछ गलत तरीके से लिखे हैं, यहाँ पर होना चाहिए वन एंड टू ओनली। ठीक है, तो सही जवाब होगा इसका ये, और यहाँ पर ऑप्शंस जो हैं वो गलत दिए हुए हैं इसलिए वन एंड टू यहाँ पर आएगा। ठीक है, याद रखेंगे जब आपको पीडीएफ दी जाएगी तो उसमें करेक्ट करके दिया जाएगा। दो जो है ये एकदम सही मैच है और ये जो ऑप्शन है ये गलत तरीके से मैच है, तो आंसर होना चाहिए वन एंड टू। तो वन एंड टू हमें कहीं नहीं दिखता, केवल दो तो गलत नहीं है, वन भी गलत है, तो यहाँ पर आपको दिखेगा इसका जवाब हम लगाएंगे कि वन एंड टू, ऑप्शंस को थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा वन एंड टू वाला, दोनों ही गलत है। चलिए तो यहाँ पर अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस सिंधु घाटी स्थल से साइन बोर्ड का शिलालेख पाया गया है? फिर से एक वही क्वेश्चन है कि कहां से क्या चीज मिली है। तो सिंधु घाटी में दोस्तों कुछ चीजें हैं, जैसे बारह पंद्रह चीजें हैं, उनको याद जरूर रखेंगे कि भाई कौन सी चीज कहां से प्राप्त हुई है। जैसे ग्रेट बाथ कहां से मिला है, ठीक है, बियर्डेड प्रीस्ट कहां से मिला है, एक नाचती हुई नृत्य करती हुई महिला की मूर्ति कहां से मिली है। तो इस तरह से साइन बोर्ड मिला है, कुछ इस तरह से साइन बोर्ड आपको मिलेगा जिस पर अलग अलग चित्र बने हैं, जैसे कोई आपको लगता हो कि एडवर्टीजमेंट की गई है, जैसे किसी चीज़ का कुछ निर्देश लिखा हुआ हो, इस तरह से आपको दिखेगा। और वो कहाँ से मिला है सोचने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अगर याद है तो सही आंसर लगाएंगे, वरना आगे बढ़ेंगे। धोलावीरा से मिला है एक साइन बोर्ड, इसको याद रखेंगे।
धोलावीरा से मिला है हमें एक साइन बोर्ड और धोलावीरा से ही हमें एक स्टेडियम स्टेडियम जैसी कंस्ट्रक्शन यानी कि एक साइट बरामद हुई है जो धोलावीरा में ये बताता है कि शायद यहाँ पर कोई स्टेडियम जैसी आकृति रही होगी। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि साइन बोर्ड भी जैसा आपको कहाँ से चीज़ बरामद होती है वो होती है धोलावीरा से। ठीक है, चलिए, What was the main source of livelihood of the Aryans? अगला प्रश्न पूछता है कि भाई आर्यन जो लोग थे उनका लाइवलीहुड क्या था, वो किस तरह से जीवन यापन करते थे। तो पहली बात मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैंने आपको बताया लगभग 3500 से 1500 बीसी तक हड़प्पा सभ्यता चल रही थी। भारत का जो ये क्षेत्र था, जहां पर आप देखेंगे ये जो क्षेत्र था भारत का उत्तर पश्चिमी सिंधु घाटी, सिंधु नदी यहां बहती थी। इस सभ्यता जो बसी हुई थी ये इस रीजन में बसी हुई थी 3500 से 1500 बीसी। फिर समय आता है 1500 बीसी से लगभग 600 बीसी का। इसमें आपको दिखेगा कि 1500 बीसी से 1500 बीसी से 1000 बीसी का समय है, इसे कहते हैं ऋग्वैदिक काल। और यहाँ पर 1000 बीसी से मिलेगा 600 बीसी का, उसे हम कहते हैं उत्तर वैदिक काल। तो आप देखेंगे कि जो वैदिक काल था 1500 से 600 बीसी का, यहां पर आपको मिलेंगे कौन से लोग भारत में आते हैं, कहां से, ईरान के क्षेत्र से चलते हुए कौन, आर्यन लोग। NCERT में जो बताया गया है ईरान के क्षेत्र से चल के आर्यन लोग आते हैं और सिंधु घाटी के सभ्यता के साथ लोगों के यहाँ पर आते हैं। और इस क्षेत्र में आपको थोड़े दिन बाद, कुछ समय बाद देखने को मिलेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग यहाँ से आपको, यहाँ से उनका पतन हो जाता है, वो गायब हो जाते हैं और बाद में आपको आर्यन लोग इस क्षेत्र में देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इस क्षेत्र में आपको आर्यन लोग देखने को मिलेंगे। तो ये आर्यन लोग कहाँ से आए थे, ये मैंने आपको बैकग्राउंड ब्रीफ में, छोटे से संक्षिप्त में आपको, संक्षिप्त में ये मैंने आपको बैकग्राउंड दिया है। अब ये जो आर्यन लोग आए थे दोस्तों, ये कैसे थे? ये पास्टोरलिस्ट थे, यानी कि ये लोग खेती नहीं करते थे, ये मवेशियों पर अपना जीवन यापन करते थे। ये मवेशियों को पालते थे, उनके द्वारा मिलने वाला दूध, दही, घी, उस पर अपना जीवन चलाते थे, मवेशियों से मिलने वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते थे और ये खेती नहीं करते थे। हालांकि ऐसा नहीं था कि खेती नहीं जानते थे, ये खेती करते थे, लेकिन उसको अपने जीवन का मेन इंपॉर्टेंट जो पार्ट था वो नहीं बनाते थे, क्योंकि इनका मेन जो सोर्स था वो था लाइवलीहुड का मवेशी। खेती ये सिर्फ अपने जानवरों का चारा खिलाना या और बाकी पर्पजेज के लिए करते होंगे, लेकिन इनका जीवन डिपेंड खेती पर नहीं करता था। तो ये लोग कौन थे? ठीक है, ये लोग कौन थे? ये पास्टोरलिस्ट थे। ठीक है, ये लोग पास्टोरलिस्ट थे और ये क्या करते थे? ये अपना जीवन यापन करते थे दोस्तों, किस चीज़ के ऊपर?
ये यहाँ पर अब आप देखेंगे मवेशियों के ऊपर ये अपना जीवन यापन करते थे। लेकिन अगर आप देखें और खेती से परिचित थे, खेती से परिचित थे, बिल्कुल थे। कई बार लेकिन प्रश्न ऐसे बना देता है कि आपको ऑप्शन में वो जो हम ढूंढ रहे हैं वो आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हम जो बेस्ट जो बेस्ट सेकंड बेस्ट ऑप्शन है, यानी कि दूसरा अप्रोप्रिएट, उस तरह से देखेंगे। पेपर कई बार क्वेश्चन इस तरह से बनाएगा कि जो बेस्ट आपको लगेगा वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, ना कि जो आपको पता है वो। हम जानते हैं कि ये फैक्ट है कि जो मवेशी पालन करते थे, आर्यन लोग मवेशी पालन करते थे और खेती पे पूरी तरह से निर्भर नहीं थे। लेकिन मवेशी पालन आपको कहीं यहाँ पर नहीं दिख रहा। ट्रेड व्यापार करते थे, बिल्कुल नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि ये लोग एक ट्राइबल लोग थे, ठीक है, जनजातीय लोग थे। आर्यन लोग जनजातीय थे, इसलिए व्यापार नहीं करते थे। आर्टिजन्स, क्या आर्टिजन्स इन, क्या ये आर्टिस्ट की तरह एक काम करके अपना जीवन चलाते थे, कारीगरी करके? जी नहीं। हंटिंग आपको नहीं दिखेगा, क्यों? क्योंकि ये मिलती थी हमें कब? स्टोन एज में, यानी कि पाषाण समय में आपको हंटिंग मिलती थी। तो ये तीन ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं है। तो बचता है जो एक ऑप्शन फार्मिंग। तो फार्मिंग जब आप देखेंगे दोस्तों, जब फार्मिंग आप देखेंगे तो उसके बाद सब सेकंड बेस्ट ऑप्शन आपको फार्मिंग ही लग रहा है। तो इसीलिए इस प्रश्न का जवाब हम लगाएंगे ए। हालांकि पूरी तरह से खेती पर निर्भर नहीं होते थे, ठीक है, पूरी तरह से खेती पर निर्भर नहीं होते थे। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर, अब देखते हैं यहाँ पर consider the following statements regarding Neolithic culture in Belan valley. Belan valley, Belan valley जो है उत्तर प्रदेश में है दोस्तों। उत्तर प्रदेश की जो बेलन वैली है, घाटी है, उसके ऊपर बनाया गया ये प्रश्न है और देखते हैं ये कि प्रश्न क्या कहता है, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न क्या कहता है। बेलन वैली के ऊपर पूछा गया ये प्रश्न है। कहता है the transition from food gathering to farming, यानी कि आपको बेलन वैली के अंदर जब इंसान शिकारी करता था, हंटिंग और गैदरिंग करता था, वहां से लेकर कृषि करने तक के आपको सबूत मिलते हैं। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि नर्मदा वैली और बेलन वैली, ये दो ऐसी घाटियां हैं दोस्तों जहां पर आपको पाषाण युग के सारे स्टेजेस मिलेंगे, ठीक है। पैलियोलिथिक एज के और स्टोन एज के, यानी कि पाषाण जो युग है, पाषाण युग में आपको पैलियोलिथिक से लेकर नियोलिथिक तक, यानी कि पूरा पाषाण से लेके आपको नव पाषाण तक सारे तीनों स्टेजेस, तीनों फेजेस मिलेंगे। तो यहां पे देखेंगे पूरा पाषाण में इंसान क्या करता था, हंटिंग और गैदरिंग।
शिकार करना और खाने को इकट्ठा करना। उसके बाद नियोलिथिक में इंसान क्या करने लगा? इंसान कृषि करने लगा। तो सारी स्टेजेस मिल रही हैं, तो इसका मतलब नर्मदा वैली में और बेलन वैली में हमें तीनों स्टेज मिलती हैं। तो इसका मतलब फूड गैदरिंग से लेकर कृषि तक का हमें हमें सबूत मिलते हैं बेलन वैली में। सही स्टेटमेंट है। यह क्षेत्र मिट्टी के बर्तनों से मिट्टी के बर्तनों के मानकीकरण के लिए विख्यात है, यानी कि मिट्टी के बर्तन भी आपको यहाँ पर प्राप्त होते हैं। बिल्कुल सही बात है। चलिए, और उसके बाद कहता है तीसरी स्टेटमेंट, यह क्षेत्र घरेलू चावल की खेती द्वारा चिन्हित है। ठीक है, the region is marked by cultivation of domesticated rice. तो क्या आपको यहाँ पर चावल के खेती के भी सबूत मिलते हैं? बिल्कुल, आपको यहाँ पर चावल की खेती के भी सबूत मिलते हैं। ठीक है, अ लार्ज कैटल पेन, यानी कि यहाँ पर आपको एक ऐसी जगह मिलेगी जहाँ पर आपको मवेशियों के खुर के निशान मिलेंगे और जहाँ पर पता चलता है कि मवेशी वहाँ पर पाले जाते थे। ठीक है, तो ऐसी जगह क्या प्राप्त होती है? बिल्कुल बेलन वैली से ऐसी जगह भी प्राप्त होती है। ठीक है, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि पाषाण युग से अगर हम पाषाण युग में पूरा पाषाण से जब नव पाषाण में जाते हैं तो फूड गैदरिंग, फिर बीच में एनिमल डोमेस्टिकेशन भी आएगा, उसके बाद फिर कृषि भी आएगी, तो आपको ये सारे सबूत मिलेंगे। इसीलिए अगर आप लॉजिक लगाएंगे तो ये तीनों स्टेटमेंट आपको, चारों स्टेटमेंट सही होती हुई नजर आएंगी। ठीक है दोस्तों, ये सारी स्टेटमेंट सही होती हुई आपको नजर आएंगी। और क्योंकि आप देखिए ये बात कर रहा है कृषि की, और ये कृषि कहाँ पर हो रही है? बेलन वैली में। ठीक है, जो भारत के कहाँ पर है? भारत के इस इस हिस्से में है, पूर्व के हिस्से में। तो अगर आप देखेंगे चावल जो है वो आपको शुरू होता हुआ दिखेगा, आपको चावल गेहूं जो बार बारले के बाद आपको चावल पैदा होता हुआ दिखेगा और गंगा घाटी के क्षेत्र में आपको चावल की पैदावार होती दिखेगी। तो देखेंगे कि ये जो चारों स्टेटमेंट है ये एकदम सही है। तो इसका सही जवाब जो है दोस्तों वो है डी। ठीक है, चलिए, तो इसका सही जवाब जो है वो है डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। कहता है कि अशोक के इंस्क्रिप्शन कौन सी भाषा और स्क्रिप्ट में पाए गए हैं? कौन सी भाषा और स्क्रिप्ट में अशोक के इंस्क्रिप्शन आपको आपको पाए गए हैं? कहां पर? कंधार में। देखेंगे कंधार कहाँ है, ये दे, ये देखिए भारत का नक्शा है, और अगर आप देखेंगे आपको अफगानिस्तान में यहां पर मिलेगा कंधार। ठीक है, और मौर्यन साम्राज्य पूरा इस तरह से भारत में फैला हुआ था, पूरा मौर्यन साम्राज्य इस प्रकार से फैला हुआ था, और लगभग पूरे भारत में कर्नाटका से लेकर नेपाल तक और यहां तक कंधार तक आपको राजा अशोक के इंस्क्रिप्शन मिलेंगे, राजा अशोक के शिलालेख आपको मिलेंगे। और ज्यादातर ये कौन सी भाषा में होते थे? ज्यादातर ये प्राकृत भाषा में आपको मिलेंगे, प्राकृत भाषा में। और पूरे भारत में आपको ज्यादातर ब्राह्मी स्क्रिप्ट में आपको देखने को मिलेंगे, पूरे भारत में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर आप जाएंगे, ठीक है, लेकिन अगर आप यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट में जाएंगे तो क्योंकि भारत में ये जो एरिया है यहाँ पर आपको ग्रीक लोगों का प्रभाव दिखेगा, यहाँ पर ग्रीक लोग जो थे उनका भी शासन यहाँ पर रहा है। तो इस क्षेत्र में आपको जो मिलेंगे सबूत वो ग्रीक और अरमाइक भाषा में लिखे हुए शिलालेख मिलेंगे। ग्रीक और अरमाइक भाषा में आपको लिखे हुए शिलालेख कहाँ मिलेंगे? वो आपको मिलेंगे कहाँ पर? इस रीजन में। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, ग्रीक एक भाषा है, ठीक है, ग्रीक एक भाषा है और अरामी भी एक भाषा है, ठीक है। यहां पर जो स्क्रिप्ट आपको मिलेगी वो मिलेगी खरोष्टी। यहां पर इस रीजन में जो आपको स्क्रिप्ट मिलेगी, जो लिपि मिलेगी अशोक के इंस्क्रिप्शन की, वो मिलेगी कौन सी? खरोष्टी स्क्रिप्ट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए अगली स्टेटमेंट देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, स्टेटमेंट वाला है और कहता है कि all dates before the birth of Jesus Christ. कहता है कि यहां पर जीसस क्राइस्ट से रिलेटेड ये डेट जो तारीख होती है दोस्तों, तिथि, उनके कॉन्सेप्ट पर पूछा गया ये प्रश्न है। कहता है कि all dates before the birth of Jesus Christ is followed by BC. देखिए अभी मैंने आपको जब डेट्स का कॉन्सेप्ट बातों बातों में समझाया था, यहां पर मान लीजिए जीसस क्राइस्ट का बर्थ होता है तो कहता है कि उनके जन्म से पहले की जितनी भी तारीख है उनके आगे हम बीसी लगाते हैं। और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। तो बीसी जो भी तारीख होती है वो बात करती है जीसस के बर्थ से पहले की, जो कि एकदम सही कथन है। अगली स्टेटमेंट कहता है all the years are counted from the year which is generally assigned to the birth of Jesus. और फिर मैंने आपको बताया था कि हम यहां पर हैं 2022 एडी में। तो देखेंगे जब जीसस का बर्थ होता है तो उससे पहले की जितनी भी तारीख है उनको लिख, उनके आगे लिखेंगे बीसी, यानी कि बिफोर क्राइस्ट। और यहां से जब आगे जाएंगे इस तरफ, जीसस के बर्थ के बाद का समय जो है, पहले का समय बिफोर क्राइस्ट, बाद का समय जो है उसको कहा गया एनो डोमिनी। एनो डोमिनी इसका मतलब होता है, इसका इसका जो इंग्लिश में मतलब होता है in the year of God, in the years of God, यानी कि भगवान के समय में। तो भगवान पैदा हो गए जीसस, उनके बाद का जो समय है उसको एडी से दर्शाया जाता है। तो यानी कि ये कह रहा है कि हम देखेंगे जब 2022 का जो हमने एडी लिया, ये किस रेफरेंस में लिया, ये इस तारीख से, इनके पैदा होने की तिथि से हमने यहां पर 2022 लिखा, यानी कि जीसस क्राइस्ट के जन्म के बाद का ये साल है 2022, यानी कि जीसस क्राइस्ट के जो बर्थ के 2022वें साल में हम चल रहे हैं। और अगर मान लीजिए यहां पर कहीं पे लिखा है, यहां पर कहीं पे लिखा है 2000 बीसी, तो अगर ये समय हमें देखना होगा तो हमें देखना होगा कि कितना पुराना समय है। तो 2000 आपको यहां से चलना पड़ेगा और 2000 यहां से चलना पड़ेगा, तो टोटल ये बात करेगा 4000 साल पुरानी।
लेकिन यहाँ पर स्टेटमेंट दूसरी कहती है कि जितनी भी तारीखें होती है उनको ईसा मसीह की तारीख जो है जन्म की, उससे जोड़कर देखा जाता है, उसके रेफरेंस में, उसके संदर्भ में, उनके संदर्भ में उस तारीख को पढ़ा जाता है। तो आप ये देखेंगे दोस्तों कि इनकी जो तारीख है हम यहाँ से जो ले रहे हैं ये जीसस के बर्थ के बाद से ही रेफरेंस में हम ले रहे हैं। तो दूसरी स्टेटमेंट भी एकदम सही है और पहली जो स्टेटमेंट है वो भी सही है, बिफोर बर्थ से पहले बिफोर क्राइस्ट बोलते हैं, और उसके बाद जो बाकी जो स्टेटमेंट है वो भी एकदम सही है, यानी कि जो तारीख है उनके जन्म की वो रेफरेंस के तौर पर इस्तेमाल की जाती है और ये इसका सही एक्सप्लेनेशन है। तो जो इसका आंसर है वो हो जाएगा दोस्तों ए। ठीक है दोस्तों, इसका सही जवाब होगा ए। ठीक है, चलिए तो ये दोस्तों हमारा था सेशन, और अगर आपको सेशन पसंद आया और अगर NCERT के इसी तरह से आपको क्वेश्चंस हमारे साथ करने हैं और NCERT पूरी एमसीक्यू की फॉर्मेट में करनी है, एमसीक्यू की फॉर्मेट में NCERT करनी है, एमसीआरटी NCERT की प्रैक्टिस करनी है और NCERT एमसीक्यू के माध्यम से कवर भी करनी है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। कोई भी डाउट हो यहाँ पर आप मुझसे अपना डाउट पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस, क्विजेज और जो मेरे लेक्चर्स हैं उनकी पीडीएफ मिलेगी। और जो ये जो ये जो क्लास होगी NCERT की, इसकी भी आपको पीडीएफ जो सॉल्यूशन है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा। तो अगर इस क्लास का भी सॉल्यूशन चाहिए आपको रिटर्न में पीडीएफ की फॉर्म में, वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। उसके अलावा आप मुझे मेल आईडी पर आपके कोई भी डाउट्स हों तो वो भी भेज सकते हैं। ठीक है, तो I hope आपको लोगों को, सभी दोस्तों को ये पसंद आया होगा। ठीक है दोस्तों, और एमसीक्यू के माध्यम से अगर NCERT पढ़नी है तो मेरे साथ जुड़ेंगे और चैनल को लाइक करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपना प्यार दिखाएंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, अगले सेशन में। धन्यवाद दोस्तों।